अवरत का चरित्र दोडने लगे तो उस आदमी ने कहा कि आप ऐसा क्यों कर रही है तो उस अवरत ने कहा ताकि गाँवाले आएं और आपको खुट पिटें और इतना पिटें कि आपके फूच ठीकाने लग जाए यह बात सुनकर उस आदमी ने कहा मुझे माप करें मैं तो आपको एक भली और इजद्दार आउरत समझ रहा था तभी उस आउरत ने कुवे के पास रखा मुटके का सारा पानी अपनी सरीर पर डाल लिया और अपने सरीर को पूरी तर भीगा डाला इतने तेर में गाँवाले भी कुवे के पास पहुच गे गाँवालों ने उस आउरत से पूछा कि क्या हुआ अउरत ने कहा मैं कुवे में गिर गई थी इस भले आदमी ने मुझको बचा लिया यदि यह आदमी यहां नहीं रहता तो आज मेरी जान चले जाती गाँवालों ने उस आदमे के बहुत तारिब की और उसको कंधों पर उठा लिया उसका खुब आदसतकार किया और उसको इर्णाम भी दिया जब गाँवाली चले गए तो उस आउरत ने आदमी से कहा अब समझ में आया आउरतों का चरितर अगर आप आप आउरत को दुख तेंगे और उसे परसान करेंगे तो आपका सब सुक्षें छिन लेगी और अगर आप उसे खुश रखेंगे तो आपको मौद के मुझसे भी निकाल लेगी दोस्तों ये कहानी आपको कैसी लगी आप कमेंट करके और से बताएं मुझे अमीद है किया कहानी आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो आवर्श लाइक और शेयर करें मैं ऐसी ही कहानिया लाता रहूंगा इसलिए SP हिंदी स्टोरिज को सब्सक्राइब आवर्श करें और अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने के लिए कहें धन्यवाद, तैंक यू, शादर अवार